चलो अब देखो, you should avoid making dash this kind of mistake, this kind of mistakes, this kind of mistakes, this kind of mistakes. अब इसमें देखो सारे बच्चे, जैसे हमने ये जो दिस लिखा है ना बच्चे, ये डिटरमिनर काइंड्स का है, मिस्टेक्स का नहीं है, ठीक। तो अगर हमने दिस लिखा है तो काइंड्स प्लूरल क्यों है, और अगर काइंड्स प्लूरल है तो फिर हमने दिस क्यों लिखा, दिस क्यों नहीं लिखा, तो ये गलत हो गया, ठीक है। यहाँ पर हमने दीज लिखा लेकिन काइंड्स नहीं लिखा। अच्छा, बच्चा क्या करता है, स्टूडेंट कई बार ये समझ लेता है कि जो दीज है ना वो मिस्टेक्स का डिटर्मिनर है, मतलब होता नहीं है लेकिन उसको ऐसा लग जाता है, वो समझ लेता है। तो ध्यान रखना, अगर ये दीज मिस्टेक्स का डिटर्मिनर होता तो मिस्टेक्स के साथ लिखा होता, अगर ये काइंड के साथ लिखा है तो काइंड का डिटर्मिनर है। तो दीज यूज होता है प्लूरल नाउन के साथ में, काइंड है सिंगुलर तो ये गलत है, ये भी गलत हो गया, ठीक। अब या तो हम लिखें दिस काइंड ऑफ मिस्टेक्स या हम लिखें दिस काइंड ऑफ मिस्टेक। अब दोनों में डिफरेंस देखो समझना, ग्रामेटिकली दोनों सही है। दिस काइंड ऑफ मिस्टेक का मतलब इस तरीके की गलती, मतलब you should avoid making this kind of mistake, ऐसी गलती करने से बचा करो। अब दिस काइंड ऑफ मिस्टेक्स लिख देंगे तो इस टाइप की गलतियां करने से बचा करो, मतलब टाइप एक ही है लेकिन गलतियां बहुत सी। क्या सही होगा? अगर हम दिस काइंड लिख रहे हैं, ठीक है, तो वो काइंड किसी एक पर्टिकुलर मिस्टेक को ही रेफर कर रहा होगा, मल्टीपल को तो नहीं कर रहा होगा, क्योंकि बहुत सी मिस्टेक्स होंगी तब तो उनके काइंड भी अलग अलग हो जाएंगे, तो हमें दिस काइंड ऑफ मिस्टेक्स लिखना पड़ेगा। तो अगर हमने दिस काइंड सिंगुलर लिख रखा है ना, तो इसके साथ हमें सिंगुलर नाउन प्रेफर करना चाहिए, ये आंसर। और अगर ये वाला सही हो जाता दिस काइंड्स ऑफ, तो हम मिस्टेक्स रहने देते, दिस काइंड्स ऑफ मिस्टेक्स, मान लो पांच तरीके की गलतियां हैं अलग अलग, ठीक है। तो आंसर है A, this kind of mistake. अगला देखो, are companies dash the one you work for, twice larger than, twice more large than, twice as larger than, twice as large as. These kind of mistakes नहीं हो सकता बेटा, तुम, तुम देखो इसीलिए तो गुस्सा आता है। तुम में से बहुत से बच्चे हैं और काफ़ी टाइम था, पर्याप्त टाइम था, ठीक है, लेकिन तुम लोगों ने, लोगों ने एडजेक्टिव के लेक्चर्स देखे नहीं है। तुम में से कई बच्चों ने एडजेक्टिव के लेक्चर्स नहीं देखे हैं, क्योंकि अगर देखे होते तो इस तरीके की गलतियां नहीं करते जैसे कर रहे हो। क्या फायदा है फिर पढ़ने का, हाँ? दीज काइंड ऑफ मिस्टेक्स नहीं सही हो सकता बेटा। जब हम दीज काइंड लिखते हैं ना तो ये दीज मिस्टेक्स के लिए नहीं है, काइंड के लिए। तो दीज प्लूरल नाउन के साथ यूज होता है। दीज लिखना चाह रहे हो तो काइंड्स लिखो, ठीक है, और अगर मिस्टेक लिखना चाह रहे हो, काइंड लिखना चाह रहे हो तो दिस लिखो। चलो अब इस पे आओ। अब देखो हमने पढ़ा कि हाफ है, ट्वाइस है, थ्राइस है, इनके साथ में हमें कंपेरेटिव या सुपरलेटिव डिग्रीज नहीं यूज करनी है, इनके साथ हमें यूज करनी है सिमिलीज।
ठीक है, जैसे हमने लिखा हाफ, हाफ ओल्डर देन, ठीक है, तो ये गलत है, हमें लिखना चाहिए हाफ एज ओल्ड एज, ये सही है। बात समझ में आई? तो ये जो हमने ट्वाइस के साथ में लार्जर लिखा है ये गलत है, ये मोर लार्ज लिखा है ये गलत है, ये लार्जर लिखा है ये गलत है। आंसर है ये twice as large as. Our company is twice as large as the one you work for. हमने कहा भाई हमारी कंपनी उस कंपनी से जिसके लिए तुम काम करते हो दो गुनी बड़ी है, मतलब उससे दो गुनी बड़ी है, ये हम बता रहे हैं। ठीक है, चलो। Mohan doesn't know the meaning of the dash, five last words, last five words, last five word, five last word. अब देखो हमने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा लाइव लेक्चर्स में, मतलब लेक्चर्स में हमने पढ़ा होगा ऑर्डिनल्स प्रीसीड कार्डिनल्स। अगर हम कभी किसी एक नाउन के साथ में दोनों तरीके के डिटर्मिनर्स यूज कर लें, ऑर्डिनल्स और कार्डिनल्स, तो जो ऑर्डिनल्स होते हैं वो कार्डिनल से पहले यूज होते हैं। अब ऑर्डिनल्स क्या होते हैं, कार्डिनल्स क्या होते हैं, तुम लोगों को पता भी होगा, जरूरी पता होना चाहिए, लेकिन फिर भी मैं एक बार बता देता हूँ। ऑर्डिनल्स होते हैं ऐसे डिटर्मिनर्स जो किसी नाउन की पोजीशन या रैंक को रेफर करते हैं, जैसे first, second, third, last etcetera. ठीक है, कार्डिनल्स होते हैं जो उसके नंबर को रेफर करते हैं, वन, टू, थ्री, फोर एटसेट्रा। ठीक, ऑर्डिनल्स जो होते हैं ये विच वन का रिप्लाई होते हैं, which boy, the first boy. Cardinals जो होते हैं हाउ मैनी का रिप्लाई होते हैं, how many boys, five boys. ठीक, अब यहाँ देखो ये जो हमने लास्ट फाइव वर्ड लिखा ना, इसमें से फाइव कार्डिनल है, कार्डिनल है, लास्ट ऑर्डिनल है। ठीक है, तो हमें पता है कि ऑर्डिनल्स प्रीसीड कार्डिनल्स, ऑर्डिनल्स जो है वो कार्डिनल से पहले आते हैं, मतलब लास्ट फाइव से पहले आएगा। अगर लास्ट फाइव से पहले आएगा तो ए और डी दोनों ऑप्शन गलत है, तो ए और डी दोनों ऑप्शन गलत है। ठीक, अभी जो हमने फाइव लिखा है, फाइव यूज होता है प्लूरल नाउन्स के साथ में, तो इसके साथ में वर्ड नहीं आ सकता क्योंकि नाउन सिंगुलर है, वर्ड्स आएगा, तो ये आंसर हो गया B, last five words. Mohan doesn't know the meaning of the last five words. Mohan जो है वो लास्ट फाइव वर्ड्स का मीनिंग नहीं जानता, तो हमारा इसमें आंसर कौन सा है बच्चे, बी। चलो बहुत अच्छी बात है कि बहुत से बच्चों ने ये सही बताया। ठीक है, बड़ी अच्छी बात है भाई कि तुम लोगों ने <laughs> चलो मुझे तो इसका डर लग रहा था, पता नहीं कि जिस तरीके से तुम लोगों के आंसर आ रहे थे, मुझे नहीं लग रहा था कि तुम लोगों ने लेक्चर वेक्चर देखे भी हैं। ठीक है, तो इसका आंसर बी हो गया। अगला देखो, I saw him driving a dash beautiful big red automatic car. Noun, ये एडजेक्टिव के सीक्वेंस का क्वेश्चन है कि एडजेक्टिव के सीक्वेंस को सही से लिखना है। तो देखो यहाँ पे पहले तो समझ लेते हैं कि एडजेक्टिव है क्या। ब्यूटीफुल जो है, देखो सारे बच्चे समझना, ऑटोमेटिक जो है, ठीक है, ये क्लासिफाइंग एडजेक्टिव है, ठीक है, मतलब क्लास बता रहा है किस टाइप की कार है। बिग जो है वो एडजेक्टिव ऑफ साइज है, रेड जो है वो एडजेक्टिव ऑफ कलर है, ठीक है, ब्यूटीफुल जो है वो एडजेक्टिव ऑफ ओपिनियन है। ऐसे ही है। <coughs> अब हमने क्या पढ़ा, दो तीन बेसिक फैक्ट्स होते हैं बस, वो हमें पता रहे तो हम सब अपने आप कर लेते हैं। देखो, एक तो हमें ये पता हो कि classifying adjectives, classifying adjectives are used closer to the noun. अगर मान लो किसी एक नाउन के लिए हमने क्लासिफाइंग और क्वालिफाइंग दोनों एडजेक्टिव यूज किए हैं, तो जो क्लासिफाइंग एडजेक्टिव्स है वो नाउन के पास यूज होंगे, क्वालिफाइंग दूर यूज होगा। एक तो ये बात ध्यान रखनी है। दूसरा, नाउन मॉडिफायर्स। अगर मान लो हम कभी किसी एडजेक्ट नाउन को डिस्क्राइब करने के लिए, ठीक है, एडजेक्टिव भी यूज करें और नाउन्स भी यूज करें, नाउन मॉडिफायर, तो नाउन मॉडिफायर्स नाउन के सबसे पास लिखे जाते हैं। Noun modifiers are used closest to the noun. अगर हम किसी नाउन के लिए एडजेक्टिव भी यूज करें और नाउन भी यूज करें एज अ मॉडिफायर, तो जो नाउन होता है वो नाउन के सबसे पास लिखा जाता है। ये बात ध्यान रखनी है। उसके बाद में जो एडजेक्टिव्स होते हैं, अगर हम उनको क्वालिटी के बेसिस पे लिखें अरेंज करके, तो देखो उनका अरेंजमेंट क्या होता है। सबसे पहले एडजेक्टिव ऑफ ओपिनियन, ठीक है, फिर adjective of size, shape, ठीक है, size, shape, age, age sorry age रह गया, size, shape, age, colour, quality, nationality, nationality का मतलब ओरिजिन, फिर उसके बाद में मटेरियल। तो हम इस सीक्वेंस में कुछ उन्हें लिख देते हैं, ठीक है। सबसे पहले एडजेक्टिव ऑफ, फिर इधर आता है मेन नाउन, यहाँ पे मेन नाउन आता है, ठीक है बच्चे, ये ध्यान रखना है। तो सबसे पहले material, origin, quality, colour, age, shape, size, opinion, और यहाँ पे अगर कोई डिटर्मिनर हुआ तो वो, तो नाउन फ्रेज में डिटर्मिनर सबसे पहले आएगा, मेन नाउन सबसे बाद में आएगा, बाद में एडजेक्टिव शेप में आ जाएंगे, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो ब्यूटीफुल जो है वो एडजेक्टिव ऑफ ओपिनियन है, पहले आएगा ब्यूटीफुल, फिर, फिर साइज और शेप के एडजेक्टिव यूज होते हैं, बिग जो है वो साइज का एडजेक्टिव है वो आएगा, फिर उसके बाद में रेड आएगा, फिर ऑटोमेटिक जो है वो क्लासीफाइंग एडजेक्टिव और नाउन के पास आएगा। ब्यूटीफुल, रेड और बिग क्लासीफाइंग नहीं, क्वालिफाइंग है, उनकी कंपेटिटिव डिग्री बन जाती है, ठीक है। तो ऑटोमेटिक सबसे पास यूज होगा, ठीक, ब्यूटीफुल सबसे पहले यूज होगा, बिग जो है वो साइज का एडजेक्टिव है, वो कलर वाले एडजेक्टिव रेड से पहले यूज होगा। तो कुल मिला के ये वाला आंसर हमारा सही है, बाकी ये सब गलत है। अब यहाँ देखो, ये ब्यूटीफुल एडजेक्टिव ऑफ ओपिनियन है, ये सबसे पहले आ गया। फिर बिग एडजेक्टिव ऑफ साइज है, उसके बाद ये आ गया। रेड कलर का एडजेक्टिव है, ये आ गया। ऑटोमेटिक क्लासीफाइंग एडजेक्टिव है, बता रहा है किस टाइप की कार है, ऑटोमेटिक है, मैनुअल है, ये आ गए। फिर मेन नाउन आ गया। तो आंसर ए है हमारा। बिग पहले नहीं आ गया बेटा, देखो देखो ब्यूटीफुल जो है वो एडजेक्टिव ऑफ ओपिनियन है, ठीक है। तो जो एडजेक्टिव हमारा किसी चीज को लेकर, देखो बिग होना कार का फीचर है, ठीक है, ऑटोमेटिक होना कार की कैटेगरी है, टाइप है, ठीक। कलर जो है वो रेड जो है वो कार का कलर है, लेकिन ब्यूटीफुल कलर का कोई फीचर या क्वालिटी नहीं है, वो हमारा अपना कमेंट है कार के लिए, मतलब वो हमारा अपना ओपिनियन है। तो एडजेक्टिव हमारा ओपिनियन एक्सप्रेस करते हैं, वो पहले आ जाते हैं, ठीक है। तो इसमें आंसर जो है वो ए हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। The size of a football ground is dash than, अब अपने आप बताओ, इस क्वेश्चन का आंसर सारे बच्चे अपने आप बताएंगे। The size of a football ground is dash.